हाँ जी, आपके बड़े कमेंट्स आ रहे थे, आपने आठ दस समस्याएं मुझे बता दी हैं जो कि आपके फॉर्म में एरर आ रहा है जब आप स्टेटस चेक करते हैं। इस वीडियो में मैं तीन चार एरर कवर करूंगा और जो एरर बच जाते हैं उसके लिए नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आज ही। अगर आपके फॉर्म में भी ये एरर आ रहे हैं, UID is invalid, beneficiary created फलाना डिमक्का डिमक्का, या फिर marks not matched with university uploaded data, इसमें आपको क्या करना है, आपको पूरा प्रोसीजर बताऊंगा मैं और जल्दी। सबसे पहले तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, लॉगिन वगैरह करना होगा जो कि अक्सर आप करते ही रहते हैं। नीचे ये जो बॉक्स दिख रहा है आपको स्क्रूटनी रिजल्ट्स का, इसमें आपको एरर दिख जाएगा आपके फॉर्म में क्या समस्या है, आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या रोक दिया गया है तो वो क्यों किया गया है। सब लोग अपने फॉर्म के एरर चेक कर रहे हैं, उन्हें ठीक कर रहे हैं, इस वजह से वेबसाइट की भी लगी पड़ी है, कभी स्क्रूटनी रिजल्ट आ रहा है कभी नहीं आ रहा है। आपको यहाँ पर आवेदन पत्र को संशोधित करें, अगर यह ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका एरर आ जाएगा, जो भी आपके फॉर्म में एरर आ रहा है, आपके फॉर्म में क्या समस्या है, इसका आपको सबसे पहले प्रिंट लेना है। मैंने पहले वीडियो में भी बताया था, इस वीडियो में भी बता रहा हूँ। अब भी मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं, सर हमने नहीं लिया, हम क्या करें। वैसे इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, बट कॉलेजेस वाले मांग रहे हैं, बेहतर है आप दे दें। प्रिंट लेंगे, आपके सामने कुछ ऐसा प्रिंट आ जाएगा, आपका सरदर्द खत्म। अब बात कर लेते हैं आपके एरर्स की। सबसे पहला एरर जो आपके सामने आ रहा है या आपके सामने जो समस्या है, एनरोलमेंट नंबर का एरर अक्सर आपके सामने आ रहा है, बट आपके पास एनरोलमेंट नंबर है ही नहीं। आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं या फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, university ने अब तक आपका एनरोलमेंट नंबर नहीं दिया। अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, आप चाहें तो इस बॉक्स को ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, या फिर जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर था बीएड एंट्रेंस एग्जाम का वो आप डाल सकते हैं। सेकेंड ईयर के अगर आप स्टूडेंट हैं, आप प्रमोट हुए हैं, रिजल्ट आपको नहीं मिला है या फिर आपका माइग्रेशन नहीं जमा हुआ है, तो university ने आपको एनरोलमेंट नंबर नहीं दिया है। सबसे पहले अपना रिजल्ट रीप्रिंट कीजिए, जो मार्कशीट आपकी फर्स्ट ईयर में आई थी उसे रीप्रिंट कीजिए। ये देखिए क्या उस पर अब आ गया है, आपका एनरोलमेंट नंबर अब प्रिंट होके आ गया है या नहीं। अगर उस पर नहीं मिलता, जो university फॉर्म या एग्जामिनेशन फॉर्म आपने भरा था कुछ महीने पहले, उसे रीप्रिंट कीजिए। university की वेबसाइट पे जाकर अक्सर अधिकतर स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन फॉर्म में एनरोलमेंट नंबर मिल रहा है, काफ़ी स्टूडेंट्स को मिला है। आप भी चेक कर सकते हैं क्या पता आपके एग्जामिनेशन फॉर्म में भी प्रिंट कर दिया हो university ने। अगर फिर भी आपका एनरोलमेंट नंबर नहीं मिलता, आप फर्स्ट ईयर का रोल नंबर भर सकते हैं, और जो भरना है आपको यहाँ पर इक्कीस या बाईस लिखा हुआ आता है यहाँ पे, यहाँ पर आपको भरना है, जो भी आपका एनरोलमेंट नंबर है। सबमिट करके आपको हार्ड कॉपी इसकी निकाल लेनी है, फाइनल प्रिंट जो कंप्यूटर वाला अपने आप निकाल के आपको दे देगा। ये आपको करना है। इस समस्या का समाधान आपको ऐसे करना है, क्लियर होना चाहिए आपको। सेकंड दिक्कत जो आपके सामने आ रही है, UID is invalid, ये फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के सामने भी है और सेकंड ईयर के लिए तो मैंने लास्ट वीडियो इसके ऊपर बनाई थी, पूरी वीडियो में यही बताया था आपको क्या क्या करना है। आप चाहे तो वो देख सकते हैं वीडियो जाके। इसमें आपको दो एरर मिल रहे हैं, UID is invalid या फिर beneficiary created based on UID, PFMS did not receive any response from the bank. ये एरर तब आता है जब आपका आधार कार्ड आपके बैंक से लिंक नहीं होता। आप चेक कर सकते हैं, एक नोटिस आया था ये, UID is invalid, ऐसे छात्रों को केवल अपने बैंक खाते में आधार लिंक कराया जाना है। ये क्लियर है। अगर UID वाला आपके फॉर्म में एरर आया हुआ है, आप आधार कार्ड अपने बैंक अकाउंट से लिंक कराइए। अगर ऑलरेडी आपका अकाउंट से लिंक है आधार कार्ड, उसको रीलिंक करा दीजिए, दोबारा से लिंक करा दीजिए और फॉर्म की प्रिंट निकाल के आधार कार्ड की फोटो स्टेट और बैंक की पासबुक की फोटो स्टेट सेल्फ अटेस्टेड अपने साइन करके अपने कॉलेज में जमा करके उन्हें कह दीजिए कि इसे फॉरवर्ड कर दें आगे। ये आपका समस्या का समाधान है, इस समस्या का UID वाली का क्लियर होना चाहिए। थर्ड आपकी समस्या आपके सामने आ रही है, marks not matched with university uploaded data. इसके भी कई रीजन हैं, कुछ तो एरर ही आ जा रहा है वेबसाइट की तरफ से। दूसरा है, अगर आपकी university में सेमेस्टर वाइज एग्जाम होते हैं, कौन से सेमेस्टर के नंबर डालने हैं। थर्ड सेमेस्टर में अगर आप हैं, जहाँ तक मैं जानता हूँ फर्स्ट और सेकंड दोनों के ऐड करके डलते हैं, फिर भी आप एक बार कॉलेज से पूछ लीजिए कि नंबर कौन से डालने हैं। अगर आपने ठीक डाले हुए हैं फिर भी यह आ गया है तो आप फॉर्म को चेक कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं हो। नंबर जो कॉलेज वाले दोबारा बताएं कि आपको ये नंबर लिखने हैं, वे नंबर लिख लीजिए और वही मार्कशीट फर्स्ट और सेकंड दोनों सेम की आप लगा सकते हैं, जो भी आपके कॉलेज वाले कहें। उसके बाद उसमें आधार कार्ड वगैरह लगा के आपको कॉलेज में सबमिट करना है। इस समस्या का समाधान ये है, अगर मार्क्स आपके मैच नहीं हो रहे हैं, आपको अपनी मार्कशीट वगैरह दोबारा लगानी है, चेक कर लेने हैं मार्क्स हमने सही सेमेस्टर या ईयर के लिखे हुए हैं या नहीं। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करके हार्ड कॉपी आपको निकालनी है संस्था में जमा करने हेतु। जब वह आप निकालेंगे उसके साथ आपको ये डॉक्यूमेंट लगाने होंगे। एक तो आपका फॉर्म होगा, एरर पेज होगा, फाइनल ईयर की मार्कशीट जो भी आपकी फर्स्ट सेम ईयर की जो भी होगी वो आप कॉलेज से कंसल्ट कर लेना, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, बैंक की फोटोकॉपी लगानी है अगर आपको UID वाला है। और अगर आपको कोई और दिक्कत है या कंफर्म करना चाहते हैं, दसवीं की मार्कशीट और सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं। इससे अगर आपकी कोई डिटेल वगैरह university को चेक करनी होती है, टेंथ की मार्कशीट से ही चेक होती है। ये आपकी दिक्कत थी, इनका ये समाधान था।
कॉलेज स्टाफ भी यही solution बता रहे हैं और जो ऑर्गेनाइजेशंस UP Scholarship को हैंडल करती हैं वे भी यही आपके सॉल्यूशंस बता रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसको शेयर कर सकते हैं। अगर इसके अलावा अगर आप कोई दूसरा एरर है उसके बारे में भी जानकारी लेना चाहते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करता रहता हूं। अभी एक तो आज ही करने वाला हूं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.